ऐसा फाल्ट आपने कहीं देखा होगा तो बताएगा मैं टीवी को आन करके पुश बटन को दाब चुगा हूँ और मैं इसमें एबी लीड सिस्टम को लगा कर चेक कर रहा हूँ आवाज भी आ रहा है और चित्र भी देखिए कैसे आ रहा है तो बिल्कुल चित्र फीका फीका आ रहा है लेकिन आवाज सही है और इसके बाद मैं यह भी लीड को बाहर निकाल कर फिर चेक करूँगा नमस्कार दोस्तों संकार इलेक्टरानी चनल में आप सभी को मैं स्वागत करता हूँ दोस्तों मेरे पास टेवी बनने के लिए आई है वीडियो काउन कंपनी का 14 इंची का टेवी है यह और इसमें फाल्ट मैं आपको तुर्ण दिखा रहा हूं वीडियो के मैं लंबा नही हुआ हुआ है फेका फेका चित्र आ रहा है कि इसमें फाल्ट है फेका फेका आ रहा है चित्र और यह लाइनिंग आ रहा है ऐसे अच्छा प्राइन भूर्ण पर शेट किया हूं इसको मैं इसमें गीटाल मैल्टिमेटर को और एक पूल को मैं ग्राउंड में लगा दे रहा हूँ और इसके मैं वोल्टेज दिखा दे रहा हूँ आपको यहां देखिए 23 ट्रांजिस्टर लगा हुआ है इसके कलेक्टर पे मैं वोल्टेज अभी आपको दिखा रहा हूँ यहां पे 91 वोल्टेज 92 वोल्टेज आ रहा है और फिर मैं दूसरे नम्मर पे दिखा दे रहा हूँ आपको 23 ट्रांजिस्टर पे जो कलेक्टर होता है यहां पे 164 वोल्टेज पॉइंट नौ साथ ऐसे आ रहा है और फिर मैं इसके उपर वाला सबसे जो ट्रांटर लगा हुआ है 23 तीस यहां पे भी यहां पे वोल्टेज 164 वोल्टेज के उपर हलकस जा रहा है और इसके मैं बेस की बात करता हूँ तो बेस पे बोल्टेज देखिए यहां पे बेस बोल्टेज एक पॉइंट नौ आ रहा है जो कि यह ठीक है और यहां पे भी बेस बोल्टेज यहां पे भी ठीक है और इसका मैं देख रहा हूँ यहां पे बेस बोल्टेज तो तीन पॉइंट आठ बता रहा है यहां पे ही बोल्टेज हमें गड़वड दिखाई दे रहा है और इसके मैं और बोलटेज को सिर्थे मैं मेर्जे कर रहा होते में वृटेज देखिये जाने कि अधर में भी बोल्टे और इसके भी में अज़ित पर एक चाहर्ट और इसके मैंटर एक पॉइंट आठ नौ ऐसे बता रहा है ठीक है लेकिन यहां पर वोल्टेज हमें और यहां पर वोल्टेज बिल्कुल सही नहीं मिल रहा है और यहां पर वोल्टेज डाव दे रहा है जो कि यहां पर बिल्कुल सही है और यहां पर वोल्टेज नहीं सही है तो यही समस्या है, मैं आपको बता रहा हूं, तो इसमें फाल्ट ये है, मैं आपको बता रहा हूं, यहां से मैं गिंती कर रहा हूं, तो यहां तक इसका गिंती में पीन बता रहा है, 32, और फिर यहां से गिंती कर रहा हूं, तो 32 है, तो 32 दोन चौंशट, 64 पीन है सब मिला करके, और यहां से गिंती में गिन करके देख रहा हूं, तो 32 आ रहा है, और यहां पे 33 के बाद मैं यहां तक में जा रहा हूं, जो तो हम यहां से पीन नमर 46 गिंते हैं, यहां से 32 से लेकर कि 46 तक ले, तो 46 नमर का पीन मैं आपको बता रहा हूं, देखिए, 33, 34, 35, 36, 47, 38, 49, 47, 42, 43, 44, 45, 46, तो 46 नमर पीन देखिए, तीन पॉइंट आठ और 47 पे एक पॉइंट नौ और 48 पे एक पॉइंट नौ, और 48 पे एक पॉइंट नौ, यहां पे यहां बोल्टेज हम देख रहे हैं, तो यहां बोल्टेज हमें ज़्यादा दिखाई दे रहा है, जो कि यहां पे भी दो बोल्टेज के आसपास में राना चाहिए था, लेकिन यह यहां पे बोल्टेज इतना नहीं मिल्ला है, तो इसलिए इसका आईसी यह खराब है तो मैं वीडियो को लंबा नहीं किया हूँ इसलिए कि वीडियो ज्यादा लंबा हो जाती है और यहां वोल्टेज मैं आपको बता चुका हूँ कि सारे पीन पे यहां पे ग्रीन ब्लू रेड जो कलर बनाता है यह टीवी को चलाने के लिए लेकिन हम वोल्टेज यहां पर प्रबड मिला है ब्लू पर तो मैं आपको यह डाइग्राम में दिखा रहा हूं आपको अधी मैं इसके ऐसे लगाऊंगा तो वीडियो लंबा हो जाएगा तो मैं इसका डाइग्रम आपको मैं दिखा रहा हूँ यह इसका नम्मर है आइसी का यल भी शीहत्तर शेसो दस शिक्स सी और 32 प्लस 32 टांग का आइसी है एक और 32 और एक और 32 सब मिला करके 64 पिन इसके है आइसी के और आइसी पिन नम्मर 46 पे हमें दो वोल्टेज के आसपास मिलना चाहिए जो की ब्लू है और यहां मिलना है चार पॉइंट एक वोल्टेज और आइसी पिन नम्मर 47 पे मिलना है जो यहां पर 2.05 भूल्ट ग्रीन है यहां आइसी पिन 48 नम्मर है जो यहां पर 2.01 ऑशन के हमें से मिलना है सिर्फ हमें यहां पर बोल्टेज गंवर मिलना है यहां पर चार पिला है इसलिए वön्टेज डाव दे रहा है और इसके में बात कर रहा हूं तो ये 33 ट्रायटर है और इसके वोल्टेज देखिये यहां पे वोल्टेज याले हम देखेंगे ये si देखिवे दु में बात करेंग बाइश भॉल्टेज जो निकालके इसरे जाता ऐसले अरह, पे तो यहां पे तीन पॉइंट एक आन्वे वोल्टेज आ रहा है तो यहां पे नहीं इतना आना चाहिए यहां पे दो वोल्ट के आसपास में आना चाहिए था और यहां पे वोल्टेज 89.5 voltage मिला है यहाँ पे voltage भी दाब रहा है तो गवर्ड कर रहा है और यहाँ पे देखिए यहाँ पे इसे ही current जहाँ पे यह current और यह current शाट कर दे रहा है इसलिए यहाँ पे voltage के वजह से voltage गवर्ड कर रहा है जो कि आई सी ही फाल्ट कर रहा है और यह जो ओके voltage है देखिए 233 के तो यहाँ पे बोल्टेज अच्छी तरह से मिल लाया तो यहाँ पे देखिए voltage 1.9 और इसके base पे voltage मिल ला है 1.9 और इसके collector मिल ला एक 144.3 voltage और इसके a meter पे एक पॉइंट आट voltage ऐसे ही दूसरे तीसरे नमर पर सब पे वोल्टेज ऐस्से मिलना चाहिए था लेकिन voltage हुमें इस पे नहीं सही मिला है इसलिए मैं यह लिखा हूं रोंग मतलब मतलब यह वाल्टेज गबड़ है और यह उक्र ौप्रेज है इससलिए बट्र भट है है तुमेभीडियो को समाब करता हूं यादी मैं आईसी डालने लगो तो बहुत लेट हो जाएगा तो मैं आपको इस वीडियो को दिखाया हूं अधी वीडियो से आपको कुछ नालेज मिला तो एधनिवार करता हूं और में पने वीडियो को समापकता हूं जयहिन